वाटर रिटेंशन यानि पानी प्रतिधारन एक सामान और अस्था इस्थिति यह कुछी दिनों में सामान में भी हो जाती है वाटर रिटेंशन उस वक्त एक सामान समस्या बन जाता है जब आपका शरीर अधिक पानी जमा करने लगता है जिससे आप असहज महसूस करने लगते हैं खास तोर पर अगर आप अपने वजन का हिसाब रखते हैं तो वजन के बार बार उपर और नीचे होने से तनाव में भी आ सकते हैं शरीर जब पानी जमा करने लगता है तो एक विक्ति का वजन बढ़ने लगता है जिसे पानी का वजन कहा जाता है अगर आप भी शरीर में पानी जमा होने की चमाशे जूज रहे हैं तो नीरास ना हो क्योंकि इसे आसानी छुद़ाया भी जा सकता है क्या है पानी का वजन मानम शरीर 60% पानी से बना है जिसमें अधिकांस कोशिकाओं में होता है एक व्यक्ति में पानी का वजन उस वक्त बढ़ने लगता है जब तरल पदार उत्तकों में एकत होने लगता है जिसकी वज़ासे शरीर में सुजन आने लगती है ऐसा तब होता है जब आप पानी का सेवन कम करते हैं परियापत पानी का सेवन ना होने से शरीर अतिरिक पानी को पेसाओ के जरी बाहर निकलने की जगा उसे जमा करने लगता है जिसकी वज़ासे पानी अंगो और तुचा में जमा हो जाता है पानी के वजन को भटाने के लिए क्या करें? कार्ब का सेवन कम करें कार्बो हैटर तीन अवर्षिक मैक्रो न्यूट्रियंट्स में से एक है जिसकी हमारे शरीर को पर्टिधारन का कारण बनता है जब आप इसका अधिक मातरा में सेवन करते हैं जब आप खुब सारे कार्ब का सेवन कर लेते हैं जिसका शरीर उर्जा के उत्पादन करने के लिए उप्लोग नहीं करता तो यह गलाइकोजन में परिवर्तन हो जाता है और उर्जा के लिए मांस पेंशियों में जमा हो जाता है इसलिए पानी का वजन कम करने के लिए पेट को आकरशिक करता है इससे सूजन और बजन बढ़ने लगता है अगर आप कूछ समय से काफी नमistant Sn revenues का सेवन कर रहे हैं तो वक्त आगिया है इसपर रोक लगाई जाए it कई सब्जियां भी पेट में सूजन का कारण बनती है लेकिन पानी भरना एक अलग बात है हमारे शरीर को एक दिन में सिर्क तेज सो मिली ग्राम नमक की जबत पड़ती है साथ ही नमक कई खाने की चीजों में भी ट्राक्रितिक ग्रुप से होता है इसलिए नमक के सेवन को ले पाने भी कम होता है